हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल का अगर आपने अकाउंट कभी बनाया है और वो पासवर्ड अगर आप भूल जाते हैं, जब भी आप अपना अकाउंट लॉगिन करने जाते हैं तो वहाँ पे अगर मान लीजिए आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो उसको आप कैसे फॉरगेट कर सकते हैं, उसको कैसे आप दोबारा फिर से सेट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि किस तरह से आप उसको फॉरगेट करके दूसरा पासवर्ड बना लेना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल में हम आ चुके हैं और यहाँ पे देख सकते हैं लॉगिन और रजिस्टर। अगर आप यहाँ पे आना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दिया, उस पर क्लिक करके डायरेक्ट आप यहाँ पे आ जाएंगे। तो लॉगिन या रजिस्टर पे यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा इसमें लॉगिन होने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं यूजर नेम और पासवर्ड। तो यूजर नेम में आप अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देंगे तो पासवर्ड बहुत सारे लोग भूल गए हैं, तो उस पासवर्ड को फिर से प्राप्त करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिखा है forget password. Forget password पर क्लिक कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा है रीसेट पासवर्ड। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सबसे ऊपर लिख रहा है enter your registered mobile number. आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना होगा। उसके बाद कैप्चा यहाँ पे डाल देना होगा। तो कैप्चा यहाँ पे मोबाइल नंबर और कैप्चा जल्दी जल्दी डाल दे रहा हूँ। उसके बाद सेंड OTP पर क्लिक कर देना होगा। तो सेंड OTP पर क्लिक कर दिया और यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और यहाँ पे देख सकते हैं OTP sent your registered mobile number और यहाँ पे लास्ट का 3 डिजिट यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इस मोबाइल नंबर पर आपके OTP चला गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एंटर OTP। तो अभी OTP आया नहीं है, तो अभी OTP जो ही आता है तो यहाँ पे मैं डाल करके और वेरीफाई पर क्लिक कर दूंगा। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं OTP आ चुका है। उस OTP को हम यहाँ पे कॉपी करके और यहाँ पे पेस्ट कर दे रहा हूँ। उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक कर दे रहा हूँ। वेरीफाई पर क्लिक कर दिया। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेस मोबाइल नंबर वेरीफाई। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रिएट ए न्यू पासवर्ड और यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड, आपको दोनों जगह पे पासवर्ड डाल देना होगा। तो यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी डाल दे रहा हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको पासवर्ड डाल देना होगा। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म कर देना होगा। उसके बाद रीसेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर दिया और यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और देख सकते हैं your password has set successfully. तो यहाँ पे मैं इसको कट कर दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं हमारा जो पासवर्ड है वो सक्सेसफुली सेट हो चुका है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं इस पे क्लिक कीजिए इस 3 लाइन पे, और 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लॉगिन कर लीजिए। और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना यूजर नेम, आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दे दीजिएगा और यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड जो अभी अभी बनाए हैं वो डाल करके और यहाँ पे कैप्चा डाल दीजिएगा। कैप्चा डाल के लॉगिन पर क्लिक करके आप यहाँ पे लॉगिन हो सकते हैं। तो फ्रेंड आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना, मिलते हैं अगली वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।